वेल्कम बेक फ्रेंड और माई यूटूब चैनल कमेश्टी सर अनीश को महरा जाद और आज की इस सेशन में हम लोग बात करेंगे हैल्थ इंस्पेक्टर और हैल्थ एजुकेटर से रेटेड स्टडी मेडेरियल के बारे में जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह जो आज का टॉपिक है वो निशित्रुप के एज हैल्थ एजुकेटर और एज हैल्थ इंस्पेक्टर आपको चाहिए तो मैं जितने भी भी व्यूवर है मेरे चैनल पर अभी नए हैं उनसे में रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैन किसमें हम लोग जानेंगे वारेस के बारे में ठीक है वारेस जो खोल होता है उसके बारे में अध्यान करेंगे जो कि बहुत ही महत्तुन टॉपिक है और आपने हेल्थ एंड सेंटरीं कोर्स कर रखा है तो इससे आप पचूत अचूते नहीं होंगे मतलब आप जरूर आप जो रिकोमाड्येंट करती है युनिसेफ के द्वारा उसको मैं फोलो कर रहा हूं ठीक है उसको गाइडलेंड को मैं फोलो करते हुए सीथ कर तो इसमें हम वोग जानेंगे सबसे पहले कि ORIZ क्या है ठीक है दूसरा नमोर जानेगे कि ORIZ की जरूरत क्यों होती है तीसरा है कि ORIZ के फैदे क्या है और चोथा है OORS बनाने की बेधि जिस चार रही हमस्पूर्ण सेशण पॉइंट है वारेस के तहट इसमें हम लोग आज चर्चा करेंगे ठीक है फॉस्ट हम जानेगे कि वारेस किया है सेकेंड वारेस के जुरूत क्यों पड़ी थाड़ है वारेस के फायदे और चौथा वारेस बनाने की बीद्धी ठीक है तो चलिए हम लोग फॉस्ट हम लोग जाने वारेस है क्या ठीक है चुकि यह कोशन आता है आपका एक्जामिनेशन में और एज हेल्थ इंस्पेक्टर और एज हेल्थ एजुकेटर आपको इसके बारें जनकारी होनी चाहिए तो वारेस जो है उसका फूल फॉर्म है ओरल रिहाइडरेशन साल्ट ठीक है जिसे पोटेसियुम कोल्रफ करायडर्य सुट्डियम साइट्रेट है का एक सूखा मिसरन गश्ण है टिक है नश्वका मिसरन है जिसे शवख्ष पानी में मिला कर दस्ट से पिडित वच्च्चों या वरेक्तियों को तिला जाता है ये महत्पुन है ठीक है कि कि आखेर वारेश जो है वो क्या है तो वारेश जो है गुलकोज खाने वाले नमाग तरथा अंदोलनों कौन-कौन तो पोटेशियम कोल्राइट राड सोडियम साइट्रेट का एक सुखा मिसरण है दिछे स्वक्ष पानी में मिला कर दस से प्रित वच्चों व्यक्तियों को प महत्पुन घटक है जो कि आतों द्वारा जरूरी नमक को सोखने में मदद करता है ठीक है तो हम लोग ने जाना पहले फोस्ट अफॉल की और एस का पहले फुल्फम जाना कि और एस जो है औरल रिहाइड्रेशन साल्ट होता है फिर इसमें एक महत्पुन पॉइंट जाना कि गुलकोज खाने वाले नमक तथा अन दो लवनों जिसे पोटेसियम कोल्राइड और ट्राइड सोडियम साइट्रेट का एक सूखा मिस्रण है ठीक है जिसे स्वक्ष पानी में मिलाकर दस से पीडित व्यक्ति या बच्चों को पिला जाता है ठीक है यहाँ पर जो तो कि बंढल को देखिये वर जर्ण करन हुई पानी ञोलनों की कमी को पूरा करता है ठीक है प्छिद् खोल्ट अवाले वाले स्वक्राइड़्मी से इसके कमी हो जाती है उसको क्या करता है पूरा करता है तुथा ने जली करन तिक है है कि यह करण होने वाली मिर्थिव से बचाता है दूसरा इसमें महत्पुन्द पॉइंट है कि दस से होने वाली 93% मिर्थिव को समय पर वारेस देकर टाला जा सकता बहुत महत्पुन्द है तो यह जाना चाहिए एजे health inspector एजे health educator आपको देखें तीसरा अब हम लोग point के ओर चलें कि इसमें जो topic क्या है कि ORS के फैदे ठीक है ORS के फैदे तो देखें इसमें सबसे पहले है कि दौस्त के कारण हुई नमक और पानी के कमी को पूरा करता है पूरा करता है इसको यूनिशेफ जो है इसको रिकोमेंडेट करता है ठीक है तो यूनिशेफ फोर एवरी चाल्ड ठीक है तो वारेस के फैदे में फश्ट है कि queste के करण हुई नमक और पानी की कमी को पूरा करता है सेकेंड पुएंट क्या है इसका फैदा में कि दस्त में 20 परसेंट तक कमीुलाता है ठीक है बहुत क्या होता है कि पानी चड़ाने के लिए जरूरत पड़ जाता है लेकिन जो आपका खोल जो है वह आपको 35 परसेंट तक जो है कमिला देता है तो जी बहुत ही महत्पूर्ण है हम लोग बात कर रहा है वारेस के बारे में टॉपिक हम लोग अग्रग्रों कर दुझसपैक्टर जाम Kentcience जाना चाहिए हम लोग न मैं चारपॉंट का जिगर किया पहला कि और सकी जुरुद रख्वरत के पैदें के वहारे स्काना लाने की भी तरीं होड दोवनोस प्लोड्यां प्रूड्याल के मीसंट्रियोस अग्टिश्र Summit लुक्ष पानी मिलाकर दस से पीडित बच्चों अबक्तियों को पिला जाता है दूसरा इसमें महत्पून पॉइंट जाना हम लोग के गुलकोज ओरेस का एक महत्पून घटक है जो कि आतों द्वारा जुरूरी नमक को सुखने में मदद करता है ठीक आगे हम लोग जाना कि दूसरा महत्पून पॉइंट कि 10 से होने वाले 33% मिल्टू को समय पर ओरेस देकर टाला जा सकता है तो बहुत ही महत्पून है अब देखिए ओरेस के फायदे तीसरा में हम लोग ने जाना कि ओरेस के फायदे क्या है तो दस के कारण हुई नमक और पानी में कमी को पूरा कर है दूसरा है कि दस्त में 20 परसेंट तक कमी लाता है ठीक है तीसरा फायदा है कि उल्टी में 30 परसेंट तक कमी लाता है और चौथा जो महत्पून है कि पानी चड़ानी के जरूरत में 35 परसेंट तक कमी लाता है तो बहुत ही महत्पून है चौथा जो इसमें पॉइंट है वो है ORS बनाने की बिधी, ठीक है, ORS बनाने की बिधी, मैं बात कर रहा हूँ, UNICEF for every child, जो उसको recommend करता है उसके बारे में, तो जो भी candidate है, जो अभी त्यारी कर रहा है, या फिर मेरे चैनल पर अभी नए है, ठीक है, या फिर पहले से भी मेरे चैनल को subscribe किये, जितने भी overall viewer है मैं सबसे पोलूँगा, कि आप ORS बनाने की बिधी जो है, अपनी भास साम में, अपनी language में, चाहे आप हिंदी में, चाहे इंगलिस में, ठीक है, जिसको recommend करता है UNICEF, उसको आप मुझे email कीजिए, anishkumarajad at the red gmail.com, thank you very much.